हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है सुनील और आप सबका बहुत बहुत स्वागत करते हैं मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम आपको कुछ Besik जानकारी बताएंगे जो कि मशीन को चालू करने से पहले इन सब चीज़ों को ज़रूर ध्यान दें ताकि आपका पूरा दिन अच्छा रहे और आपका पूरा दिन अच्छे से काम हो, परेशानी कम हो। तो देखिए, जैसे मेरा भी इसमें लेमिनेशन भी चल रहा है और मेरा जो कटोरी वाला मशीन है वो भी चल रहा है, प्लेट वाला वो भी चल रहा है। तो हम आपको बताएंगे कि जब भी मशीन को स्टार्ट करते हैं या डाई चेंज करते हैं तो कैसे आपको उसकी सेटिंग करना चाहिए, किस पेपर से आपको सेटिंग करना चाहिए जिससे कि आपको बचत हो और जो पीस है वो कम ख़राब हो। तो अभी आपको हम दिखाएंगे। देखिए, ये मेरा तेरह इंच का डाई में धार ख़त्म हो चुका है और हम धार लगवा के लाए हैं और ये मेरा अब सेट करेगा। तो एक चीज़ बता दें आपको कि जब भी आप कोई सा भी डाई लगाएं, चाहे वो छः इंच हो, सात इंच हो, आठ इंच हो, बारह इंच हो, तेरह इंच हो, साढ़े चार हो, आपको उस डाई को जब भी आप धार लगा के लाते हैं तो आपको ध्यान देना है कि एक बार धार लगाने के बाद कितना दिन या कितना प्लेट मेरा निकलता है। ठीक उस तरह से ही आप हर बार जितनी बार आपको प्रॉब्लम हो डाई में तो आप ये चीज़ पहले देखें कि हमें कितने दिन चला है मेरा और कितना पीस निकला है। उसके बाद आप खुद ब खुद धार लगवा ले जाके, क्योंकि बहुत लोगों का प्रॉब्लम क्या होता है कि तुरंत बोलते हैं हर दस दिन बाद, पाँच दिन बाद उनको लगता है कि मेरा मशीन ख़राब हो गया है और कटिंग नहीं हो रहा है। लेकिन वो इस चीज़ को नहीं देखते हैं कि मेरा डाई कितना दिन चल गया एक बार धार लगवाने के बाद। जैसे हम लोग का है कि थाली वाला डाई एक बार धार लगाते हैं तो अस्सी हज़ार से एक लाख प्लेट निकलता है और उतना निकलता है तो हम उतना उसके बाद हम खुद जाके धार लगवा देते हैं कि भाई धार मेरा ख़त्म हो गया, मशीन पे लोड बढ़ रहा है। मशीन पे लोड बढ़ेगा तो कुछ ना कुछ मशीन का भी तोड़ेगा। देखिए, अभी ये मेरा आठ इंच का डाई सेट हो रहा है। अब ये सेट करने का भी तरीका क्या है, जैसे ही आप धार लगवा के लाए हैं डाई में तो आपके पास कुछ पेपर ख़राब पड़े होते हैं तो आपको उसको फेंकना नहीं है, उन पेपर को संभाल के रखना है। जब भी आप डाई चेंज करेंगे, जब आप धार डाई में धार लगवाएंगे, आप डाई चेंज करेंगे तो उस वक्त आपको ये पेपर काम आएगा। डाई सेट करने वक्त में आप लोग नए नए पेपर जो रोल होता है वो लगा देते हैं, उसमें आपको सौ पचास पीस ख़राब हो जाता है। लेकिन आपको वैसे नहीं करना है। आपको जो ख़राब पेपर होगा, मान लीजिए तेरह इंच का पे, पेपर चल रहा है आपका थाली और वो वाला आपको बचा हुआ है तो उससे आप आठ इंच, चार, सात इंच, छः इंच सारा डाई उससे सेट कर सकते हैं। और अगर यदि आठ इंच का पेपर है तो उससे आप आठ से नीचे वाला डाई सेट कर सकते हैं, क्योंकि जितना भी पेपर आपके पास होता है आप लोग उसको रद्दी में फेंक देते हैं या फिर उसको वेस्टेज में डाल देते हैं, तो वो चीज़ नहीं करें, क्योंकि नए लोगों को इस चीज़ को नहीं नॉलेज होता है और वो लोग इकट्ठा नहीं करते उस पेपर को और फेंक देते हैं। लेकिन उसको आपको रखना चाहिए और रख के फिर जब नया डाई सेट होगा तब आपको उस पेपर से उसको सेट करना है। उसके बाद आप जब भी डाई लगाते हैं तो आपको इस चीज़ का ध्यान देना है कि अगर यदि धार लगाने के बाद आप डाई लेकर के आए हैं और आपका डाई में कटिंग नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना चाहिए, तो उसके पीछे भी हम वीडियो डाल रखे हैं मैं दूसरे वाले चैनल पे SSM Guru पे, उस पे आप जा कर के देख सकते हैं, ना तो इसमें भी हम आपको थोड़ा बता देते हैं और बहुत ज़्यादा Besik जानकारी उस वाले चैनल पे भी होता है। होता क्या, उस पर करीब करीब 200 से 300 वीडियो डला हुआ है मशीन के अकॉर्डिंग ही, मशीन की Besik जानकारी का ही उस पर वीडियो रहता है, रेट वेट जितना कुछ चाहिए वो सब मिलता है। ये मेरा 8 इंच का कटोरा चल रहा है, देखिए ये 8 इंच का कटोरा चल रहा है और इसमें वेस्टेज भी जो है कि मेरा बहुत कम होता है। तो वेस्टेज पे भी ध्यान दें, क्योंकि जितना वेस्टेज आपका कम होगा उतना ही आपका बेनिफिट ज़्यादा होगा। क्योंकि वेस्टेज अगर यदि एक एक भी निकलता है तो फिर आपको समझिए कि बहुत ज़्यादा आपका लॉस होने वाला है। क्योंकि वेस्टेज अगर 1 इंच, आधा इंच, पौना इंच भी निकलता है, 2 सूत भी निकलता है, तो समझिए कि एक रोल में कम से कम आपको 20-50 पीस का फ़र्क पड़ जाएगा। और अगर यदि 20-50 पीस का फ़र्क पड़ता है तो बहुत फ़र्क पड़ जाता है। तो इन सब जो छोटी-छोटी प्रॉब्लम होती है, छोटी-छोटी परेशानियाँ होती है या फिर छोटी सी बारीकियाँ जो ये सब होती है, इन सब पे आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना होता है और उसके बाद आपको काम करना होता है। ये अभी मेरे इस पर 6 इंच का दोना लगा हुआ है, अभी 8 इंच देख रहे थे, अब ये इस पर 6 इंच का लग गया है। और आपको हम ये जो चीज़ें देते हैं और बताते हैं, ये हम आपके फ़ायदे के लिए ही बताते हैं कि ताकि आपका काम अच्छे से हो। क्योंकि लोग एक दूसरे के यहाँ जाके सोचते हैं कुछ हम सीखे देखें तो वो वैसे नहीं पता चलेगा। और जब इस पे हीटर लगाते हैं तो हीटर को हमेशा थोड़ा सा ऊपर रखें, तब जा कर के चलेगा। ये जो स्प्रिंग अभी आप देखें, जो अभी आपको स्प्रिंग दिखाए, ये स्प्रिंग का काम कब होता है गड़बड़, जैसे आप डाई में धार लगा के लाते हैं तो स्प्रिंग को थोड़ा सा छोटा करना होता है। ये हर बार का नहीं होता है, ये एक बार का होता है। ये तीनों नट खोल के और उसके बाद आपको अंदर एक स्प्रिंग मिलेगा, उसको थोड़ा सा छोटा कर देना है। जब उसको थोड़ा सा आप छोटा कर दोगे, उसके बाद फिर इसको टाइट कर दोगे इस पर लगा के, तो आपका जो ऊपर चिपकने वाला प्रॉब्लम है वो बंद हो जाएगा। क्योंकि जब डाई में धार लगाते हैं तो थोड़ा सा कटर छोटा होता है और स्प्रिंग जो अंदर का होता है वो छोटा नहीं होता है, तो इसकी वजह से कटिंग तो होता है और जो कटोरी है वो ऊपर में चिपकता है। तो इसलिए स्प्रिंग को इतना जितना दिखा रहे हैं थोड़ा थोड़ा सा छोटा कर देना है, पहले आधा करना है, उसके बाद फिर इतना करना है, उसके बाद चला के देखना है। इससे आपको कटिंग में भी फिनिशिंग आ जाएगा और आपका चिपकने वाला ही प्रॉब्लम बंद हो जाएगा। तो जब भी आपकी डाई में प्रॉब्लम आए चिपकने वाला या धार लगाने के बाद भी कटिंग ना हो, तो आप इस तरह का आपको देख लेना है कि कहीं मेरा डाई का स्प्रिंग तो बड़ा नहीं है जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम हो रहा हो। तो इन सब चीज़ों को ध्यान दे करके अगर आप काम करते हैं तो कभी भी आपको प्रॉब्लम का सामना नहीं करना होगा। और एक और बात कि इनकी बारीकियों को हमेशा अपने माइंड में बिठा के रखें कि कब कहाँ पे किस चीज़ की ज़रूरत पड़ जाए। तो इसलिए इस तरह का वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।